नमस्कार दोस्तों, class10 economic यानी हमारी अर्थव्यवस्था का चैप्टर फाइव रोजगार एवं सेवाएं का लघु उत्तर प्रश्न का क्वेश्चन क्रमांक एक मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, आपके किताब में क्वेश्चन दिया गया है Out Sourcing kise kahte हैं। मैं आपको यहाँ पर इसका आंसर बताऊंगा, आप चाहे तो आंसर को लिख सकते हैं, फेयर कॉपी आप बना सकते हैं। ठीक है, आइए आंसर को देखते हैं। देखिए, जब बहुराष्ट्रीय कंपनियां या अन्य कंपनियां संबंधित नियमित सेवाएं, ठीक है, स्वयं अपनी कंपनियों की बजाय किसी बाहरी या विदेशी स्रोत, संस्थान या समूह से प्राप्त करती है, उसे आउटसोर्सिंग कहा जाता है। दोस्तों, बातों को आप ध्यान से समझिए। देखिए, आउटसोर्सिंग क्या होता है दोस्तों, बहुराष्ट्रीय कंपनियां, ऐसी कंपनियां जो बहुत सारे देशों में हो, बहुत सारे राष्ट्र में हो, उसे बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं। ठीक है, जब कोई बहुराष्ट्रीय कंपनियां या फिर कोई अन्य कंपनी है, ठीक है, उसकी जो सेवाएं हैं, नियमित सेवाएं हैं, ठीक है, ये कंपनी खुद से नहीं लेती है। ठीक है, नियमित सेवाएं जो है ये खुद से नहीं लेती है, बल्कि अपनी कंपनी के बजाय जो है किसी बाहरी कंपनी, किसी विदेशी कंपनी या फिर कोई अन्य संस्थाओं से प्राप्त करती है, इसे हम आउटसोर्सिंग कहते हैं। ठीक है, इस बात को आप याद रखिएगा। दोस्तों, जब आप आंसर लिखेंगे तो आपको यहाँ पर पैराग्राफ चेंज कर देना है। पैराग्राफ चेंज करके आपको यहाँ पर लिखना है, अन्य शब्दों में आउटसोर्सिंग उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसमें एक कंपनी अपने किसी आंतरिक कार्य के लिए दूसरी कंपनी के साथ समझौता करके उससे वह काम करवाती है। देखिए, आउटसोर्सिंग को आप समझिए। देखिए, अन्य शब्दों में कहता है कि मान लीजिए कि बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, बड़ी सी कंपनी है, ठीक है, और बड़ी कंपनी में छोटी मोटी जो कार्य होती है वो कंपनी खुद नहीं करता है। ठीक है, बड़ी कंपनियों में जो है छोटी मोटी जो कार्य होती है वो खुद नहीं करता है, बल्कि किसी और से करवा लेती है, इसी को हम आउटसोर्सिंग कहते हैं। ठीक है, साफ साफ लिखा हुआ है आपके सामने कि कंपनी जो है अपने आंतरिक कार्य के लिए जो है दूसरी कंपनी के साथ समझौता कर लेती है, इसी को हम आउटसोर्सिंग कहते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन आंसर को आप याद कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट आप जरूर कीजिएगा ताकि मैं और भी वीडियो आपके लिए लाऊं। ठीक है, थैंक यू।